नमस्कार फ्रेंड, मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। आप डेली सवेरे परेशान होते हैं कि कौन सा नाश्ता बनाएं और आप सोच रहे होंगे मैं घी बना रही हूँ। हाँ जी, घी बना रही हूँ, पर उसकी Kurchan का मैं क्या यूज़ करूँगी आपको दिखा रही हूँ। देखिए, इस तरह से घी ठंडा होने के बाद हमने Kurchan को अलग कर लिया और प्रेस करते हुए अपने घी को बाहर कर लिया। अब Kurchan मैंने 1.5 चम्मच ली है, थोड़ा सा नमक, गाजर क्रश करके 2 और पुदीना के ढेर सारे पत्ते, थोड़ी सी मिर्च और धनिया के पत्ते। मिर्च बहुत पतली है पर बहुत ही तीखी मिर्च है, इन्हें हम डाल देंगे। उसके बाद 1/4 टेबलस्पून गरम मसाला डाल रहे हैं। आप चाहें तो करी पाउडर डाल सकते हैं। हींग थोड़ा सा डालेंगे। हींग गर्मी का दिन है तो गैस्ट्रिक वगैरह की प्रॉब्लम नहीं होगी। थोड़ा सा चिली फ्लेक्स या आप मिर्च का पाउडर डाल सकते हैं। घर का बना सत्तू यानी चने को, भुने हुए चने को ग्राइंडिंग जार में आप पीस लीजिए। उसके बाद हम इन्हें मिक्स करेंगे। थोड़ा सा अजवाइन मैंने क्रश करके डाला, हल्का सा मैंने शुगर लिया है, अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं, जिससे स्वाद काफ़ी बढ़ जाएगा। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम इसे एक डो फॉर्म में लाएंगे, यानी आपको टाइट डो फॉर्म लाना है। और 3 इसके राउंडल्स बना ले रहे हैं, थोड़े बड़े साइज़ के, क्योंकि बड़े पराठे हमें बनाने हैं। आटा हमने गूंथ रखा था पहले से, सेम रोटी से थोड़ा सा सॉफ्ट, देख रहे हैं खींचते ही कैसे निकल रहा है, बहुत सॉफ्ट रहेगा। तो ये जो कच्ची गाजर है ये पराठे से बाहर नहीं निकलेगी और Paratha हमारा फटेगा नहीं। राउंड बनाते समय साइड से पतला राउंड करेंगे और बीच के पोर्शन को मोटा रखेंगे, ताकि जब हम बेलन चलाएं, थोड़ा सा देखिए फट गया तो उसे हम कवर कर लिए, क्योंकि आटा हमारा बहुत सॉफ्ट था। और अब बेलते समय हमें ध्यान रखना है कि अब कवर करने का कोई चांस नहीं है, क्योंकि जो ऊपर के आटे की परत है वो बहुत पतली हो जाएगी तो फट सकते हैं। इसलिए आप बेलन को बहुत स्लो स्पीड में चलाइएगा और जब आपको लगे कि बेलन नहीं चल पा रहा है, थोड़ा सा प्रॉब्लम, तब पैथन फिर से लगा लीजिए। पैथन यानी आटा फिर से लगा लीजिए, ताकि हमारा जो गाजर है और बाकी मसाले पानी छोड़ेंगे नमक के कारण तो हमारे बेलन में चिपक के फट ना जाए। जो मैंने घी लगाया था इसीलिए लगाया था कि अंदर से मॉइस्चर रहे और हमारे पराठे नहीं फटे और अंदर से काफ़ी गुई Paratha बने। तवा गरम होने पे हमने डाल दिया और थोड़ा सा आप 1 से 2 मिनट बाद इसे हिलाइएगा। मीडियम फ्लेम रखिएगा, हाई फ्लेम में Paratha जल जाएगा। अब मैं फ्लेम को लो कर दूंगी और टू मीडियम में रखूंगी और Paratha हमने पलट दिया।
तवा मोटा है इसलिए लो टू मीडियम रखा है, अगर पतला हो तो एकदम लो में ही रखिएगा, या नॉन स्टिक में आप बना रहे हैं तो कम आंच रखिएगा। घी हमने लिया है देसी घी। अब हम इसे अच्छे से फैला लेंगे। आप चाहें तो रिफाइंड का भी यूज़ कर सकते हैं, पर देसी घी का Paratha जो बहुत लोगों को पसंद आता है और काफ़ी हेल्दी भी होता है। आप देख रहे हैं ना, अंदर से मसाले सब दिख रहे हैं, पर हमारा Paratha बिल्कुल नहीं साइड से ना कहीं से फटा है। अब दूसरी साइड से भी हम पलट लेंगे। 2 मिनट बाद हम इसे पलटेंगे तो हमारे पीछे के जो पोर्शन है वो थोड़ा कड़ा हो जाएगा, यानी टाइट, और हम फटाफट दूसरी तरफ भी घी लगा लेंगे। और लगाने के बाद अब फिर हम अपने पराठे को पलटेंगे। और Paratha हो सके तो आप प्रेस कर लीजिएगा अगर आपको लगे कि थोड़ा कच्चा है। देखिए इस तरह से पराठे हो रहे हैं, आपको दिख रही ना हमारी गाजर भी बाहर थोड़ी लाइनिंग सी दिख रही है जगह जगह। मैंने कच्चा रखा था ताकि पराठे में जब क्रंच रहता है तो बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आप न्यू कमर हैं तो थोड़ा सा ऑयल डाल के पैन में तड़का दे के भी आप इसे थोड़ा सा पका सकते हैं, यानी मॉइस्चर आ जाएगा, मॉइस्ट हो जाएगा थोड़ा, तो ये सॉफ्ट हो जाएगा। फिर ठंडा करके आप भर सकते हैं। पर मैंने इसे रॉ भरा है ताकि ऑयल कम से कम लगे और बहुत ही हेल्दी Paratha हो। इस पराठे को हमने उतार दिया, तवा गरम है, दिख रहा है आपको। दूसरा Paratha भी देखिए हमने बेला है, बिल्कुल नहीं फटा दूसरा Paratha भी, और इसे भी उलट पलट कर सेम इसी तरह से तैयार कर लेंगे। इसे आप सफ़र में जा रहे हैं तब भी ले जा सकते हैं, आपको सब्ज़ी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इतना टेस्टी होता है ये। और आप चाहें तो बच्चों की टिफ़िन में दे सकते हैं इसे, या आपके कोई फ्रेंड वगैरह आए तो आप नाश्ते में बनाकर उन्हें खिलाएं, लोगों को बहुत पसंद आएगा। गर्मी के दिनों में पुदीना बहुत ठंडा होता है, तो इसलिए पुदीना अगर आपके बगीचे में है तो ठीक है, नहीं है तो मार्केट से मंगाकर आप बना सकते हैं। अब देखिए इसे हम घर के मक्खन के साथ सर्व किए और थोड़ी सी दही लिए हैं। आप चाहें तो इसे अचार से भी खा सकते हैं या बिना अचार के भी आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपको हमारा वीडियो ज़रा सा भी पसंद आता है तो प्लीज़ इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा।